आई थिंक तीन क्लासेस कर ली हैं, है ना, इस चैप्टर की। तो आज हम लोगों की चौथी क्लास है। इस क्लास में हम लोग तुम्हारे मैटर इन our surrounding का जो है वो पार्ट टू सीखेंगे, राइट। मैंने स्टार्टिंग में ही कहा था कि ये चैप्टर टोटल आपके दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। पहला ये कि मैटर होता क्या है, मैटर के टाइप्स क्या हैं और उसके बाद उन मैटर की प्रॉपर्टीज़ क्या है। और दूसरे टाइप में फिर ये है कि उन मैटर्स में जो आपको अगर इंटर कन्वर्जन करना हो कि एक फिजिकल स्टेट से दूसरे फिजिकल स्टेट में जाना हो वगैरह वगैरह, तो किस तरीके से जाएंगे। तो पहले इंटर कन्वर्जन वाला पार्ट सीखने से पहले हम लोग कुछ और चीज़ सीख लेते हैं। अब देखो ये चीज़ क्या है। जैसे अभी सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट ये कि हम लोगों ने बहुत बार अपनी डे टू डे लाइफ में ये जो वर्ड है टेम्परेचर, इस टेम्परेचर वर्ड का मीनिंग सुना, मतलब नाम सुना होगा, ठीक है। तो टेम्परेचर क्या इम्प्लाई करता है कि टेम्परेचर क्या है। तो जैसे हम लोग ये बोलते हैं कि मेरा वजन इतना है, तो वहाँ पे जो मैं वर्ड यूज़ करती हूँ वेट, तो कि उस वेट वर्ड को सुनते बराबर एक इंसान के दिमाग में एक पिक्चर बनती है कि अच्छा ये पर्टिकुलर प्राणी करके किसके बारे में बात कर रहा है, किसी भार के बारे में बात कर रहा है। अगर हम मानेंगे वॉल्यूम, ठीक है, मैं बोलूँगी वॉल्यूम कितना है, तो हमारा दिमाग कैसा चलता है कि अच्छा इसकी फुल ऑन कैपेसिटी के बारे में बातचीत हो रही है। If we are talking about length, तो हमारा दिमाग चलता है कि कितना लंबा है उसके बारे में बातचीत हो रही है। और अगर we are talking about the minute, seconds and all, तो इससे ये पता चलता है कि हम इस बारे में बात करना चाह रहे हैं कि अभी फ़िलहाल अपना टाइम कितना है। तो वैसे ही टेम्परेचर, टेम्परेचर क्या है, तो टेम्परेचर भी तुम्हारे एक तरीके से कहा जा सकता है वेट, ठीक है, और उसके अलावा लेंथ, उसके अलावा टाइम और एक्सेट्रा, बाकी चीज़ों के जैसा ही ये एक ऐसी क्वांटिटी है जो मेजर करती है। जैसे वेट क्या मेजर करता है, ठीक है, अगर मैं बोलूँगी वेट तो उससे क्या समझ आएगा, वेट क्या मेजर कर रहा है, किसी भी चीज़ का वजन, ठीक है। लेंथ क्या मेजर कर रही है, उस चीज़ की लंबाई, ठीक है, कितना लंबा होगा कितना छोटा होगा। तो वैसे ही व्हाट इज़ द टर्म, हम टेम्परेचर वर्ड कब यूज़ करते हैं? टेम्परेचर वर्ड हम तब यूज़ करते हैं जब अगर आपके पास कोई एक सिस्टम है, ठीक है, अगर आपके पास एक सिस्टम है या फिर अगर आपके पास एक बॉडी है, तो उस सिस्टम या फिर उस बॉडी के अंदर हमेशा एक हीट होगी। अगर मैं पूछूंगी इस हीट की वजह से ये पर्टिकुलर बॉडी गर्म हो गई है या ठंडा हो गई है, तो टेम्परेचर एक्चुअल में उसी हॉटनेस को मेजर करता है, ठीक है। अगर मैं पूछूंगी टेम्परेचर क्या है, तो टेम्परेचर एक्चुअली में मेजर करता है हॉटनेस ऑफ ए बॉडी, किसी भी बॉडी की हॉटनेस या फिर कोल्डनेस, राइट। तो ये एक्चुअल में टेम्परेचर का मीनिंग है। जिस तरीके से हम लोग जब वेट मेजर करते हैं तो वेट मेजर करते वक्त वेट के पास कुछ एसआई यूनिट्स होती हैं।
एसआई यूनिट्स के नाम पर उसके पास होता है केजी और एक उसके पास होती है सीजीएस यूनिट यानी सीजीएस यूनिट यानी कि जो लेंथ होता है उसके पास भी एसआई यूनिट होती है मीटर और सीजीएस यूनिट होती है सेंटीमीटर।
एसआई यूनिट्स के नाम पर उसके पास होता है केजी और एक उसके पास यूनिट यानी कि ग्राम। जो लेंथ होता है उसके पास भी एसआई यूनिट होती है मीटर और सीजीएस यूनिट होती है सेंटीमीटर। तो वैसे ही जो तुम्हारा Temperature है, Temperature के पास भी एसआई यूनिट और सीजीएस यूनिट होनी चाहिए।
तो वैसे ही जो तुम्हारा Temperature है, Temperature के पास भी एसआई यूनिट और सीजीएस यूनिट होनी चाहिए।
एसआई और सीजीएस यूनिट का जो मतलब है तुम लोगों को फिजिक्स के मोशन में बताया जाएगा।
एसआई और सीजीएस यूनिट का जो मतलब है तुम लोगों को फिजिक्स के मोशन में बताया जाएगा।
तो ये एक्चुअल में जो आपकी एसआई यूनिट हम Temperature के लिए यूज़ करते हैं।
तो ये एक्चुअल में जो आपकी एसआई यूनिट हम Temperature के लिए यूज़ करते हैं।
तो पहली बात तो हमें एक बात ध्यान में रखनी है, Temperature के लिए टोटल हम एक्चुअली तीन टाइप के यूनिट्स यूज़ करते हैं।
तो पहली बात तो हमें एक बात ध्यान में रखनी है, Temperature के लिए टोटल हम एक्चुअली तीन टाइप के यूनिट्स यूज़ करते हैं।
जैसे लेंथ के लिए भी तो देखो कितनी टाइप की यूनिट्स होती हैं, metre, centimetre, millimetre, nanometre, right, kilometres.
जैसे लेंथ के लिए भी तो देखो कितनी टाइप की यूनिट्स होती हैं, metre, centimetre, millimetre, nanometre, right, kilometre, उसके बाद कहीं कहीं जगह आप ऐसा देखोगे माइल, यार्ड, है ना, तो बहुत सारे नाम मतलब अलग अलग उसके मेजरेबल टर्म्स होते हैं।
उसके बाद कहीं कहीं जगह आप ऐसा देखोगे माइल, यार्ड, है ना, तो बहुत सारे नाम मतलब अलग अलग उसके मेजरेबल टर्म्स होते हैं। तो वैसे ही जो Temperature है, Temperature को हम लोग जो रहते हैं ना मेजर करते हैं, उस मेजर करने की जो यूनिट्स हम यूज़ करते हैं, पहली होती है सेल्सियस, जो कि काफ़ी कॉमन है, तुमने सुनी भी होगी सेल्सियस।
तो वैसे ही जो Temperature है, Temperature को हम लोग जो करते हैं ना मेजर करते हैं, उस मेजर करने की यूनिट्स
दूसरा होता है उसको मेजर करने के लिए कैल्विन, और तीसरी यूनिट जिसको इसे मेजर किया जाता है वो होता है तुम लोगों का फ़ारेनहाइट, ठीक है। अब यहाँ पे जैसे हम लोगों ने लिख दिया, एक हो गया आपका सेल्सियस और दूसरा हो गया आपका कैल्विन और तीसरा हो गया यहाँ पे फ़ारेनहाइट। तो अब यहाँ पे अच्छा फ़ारेनहाइट लिखा ही है मैंने, ठीक है, तो ये हो गया आपके पास फ़ारेनहाइट। इस तरीके से ये वो तीन स्केल्स हैं जिससे हम लोग Temperature को क्या करते हैं, मेजर करते हैं। क्या ये बात दिमाग में जा रही है? तो पहला तो एक बात हमको समझना है कि what do you mean by the temperature. Temperature इस वर्ड से तुम्हें समझ में क्या आता है? तो सिंपली एकदम आसान सरल भाषा में Temperature किसी भी बॉडी का हॉटनेस या फिर उसके अंदर की कोल्डनेस को क्या करता है, मेजर करता है, राइट। वो क्या करता है, उसके अंदर की हॉटनेस या फिर कोल्डनेस को मेजर करता है उस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट का, बराबर है। तो अब इस Temperature को जब हम मेजर करते हैं तो Temperature के लिए हम लोग कुछ यूनिट्स यूज़ करते हैं। जैसे अगर मैं बोल दूंगी टू, तो तुम्हें कैसे पता चलेगा कि ये टू यानी कि मैं किसके बारे में बात कर रही हूँ? अगर मैं इसके पीछे आपका केजी लगा दूं तो तुम्हारा दिमाग चलेगा कि अच्छा मैं बात करना चाह रही हूँ वेट के बारे में। अगर मैं इसके पीछे मिनट लगा दूं तो तुम्हें लगेगा कि अच्छा वी आर टॉकिंग अबाउट आपका टाइम। लेकिन अगर टू के पीछे मैं कुछ लगाऊं ही ना तो, तो ऐसे केस में क्या हो जाएगा, जब हम टू के पीछे कोई यूनिट नहीं लगाते हैं तो उस टू का कोई सेंस नहीं रह जाता सिवाय इसके कि वो एक नंबर है, ठीक है। फिर वो किसी भी चीज़ को, किस चीज़ को मेजर कर रहा है ये कैसे पता चलेगा? तो देयरफॉर हम वहाँ पे यूनिट्स लगाते हैं। तो Temperature को मेजर करने के लिए जो यूनिट्स हम लोगों के पास हैं वो एक्चुअली आपके पास टोटल तीन यूनिट्स, बराबर। पहला है सेल्सियस, कैल्विन और उसके बाद है तुम लोगों का फ़ारेनहाइट। तो Temperature कोई तुम्हारी केमिकल प्रॉपर्टी नहीं है, ठीक है। एक और बात तुम्हें यहाँ पे Temperature के बारे में पता होनी चाहिए कि Temperature भी आपकी एक ऐसी क्वांटिटी है, ये आपकी एक फिजिकल क्वांटिटी है।
राइट। अब इनमें से जो ये यूनिट मैं तुम्हें बताई हूँ टेम्परेचर की, ठीक है, ये टेम्परेचर जो है तुम्हारे एक्चुअल में सेल्सियस, केल्विन और फ़ारेनहाइट तीनों यूनिट्स में अपने यूज़ कर सकते हैं, लेकिन <coughs> तुमने किस यूनिट को सबसे ज़्यादा अपने डे टू डे लाइफ में ऑब्जर्व होते हुए देखा है? तो तुमने मेरे हिसाब से सबसे ज़्यादा देखा होगा सेल्सियस को, है ना। अगर तुम लोगों को गर्मी में जो न्यूज़ आती है, जैसे अभी आएगी कि यहाँ पे महाराष्ट्र में इतना टेम्परेचर इस इस रीजन में इतना इतना पहुँच गया, जहाँ पे अपने एरिया में अपनी सिटी में बहुत ज़्यादा होता है करके, है ना, 48, 49 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच जाता है। तो ऐसे केस में तुम्हें वहाँ पे डिग्री सेल्सियस, ये वर्ड तुमने सुना होगा, बराबर, ठीक है। डॉक्टर कभी-कभी बोलता है कि इतना डिग्री बुखार है, या फिर अगर तुम लोगों के पास एक थर्मामीटर है मर्क्यूरी वाला, तो उस थर्मामीटर को अगर तुम्हें रूम टेम्परेचर निकालना है तो उसको पानी में डिपका के रख दो, ठीक है, तुम्हें वहाँ से रूम टेम्परेचर दिख जाएगा। वो लैब में आप जो थर्मामीटर यूज़ करते हो वो डिग्री सेल्सियस में रिपोर्ट करता है आंसर। तो हमारे पास जो थर्मामीटर है मेजर ज़्यादातर वो एक्चुअल में डिग्री सेल्सियस में काम करते हैं, ठीक है। अब लेकिन फिर ये केल्विन कौन है, ये फ़ारेनहाइट कौन है, एक्चुअली ये भी तुम लोगों के टेम्परेचर को मेजर करने की यूनिट्स हैं, ठीक है। अब इनमें से फिर हम एसआई यूनिट किस चीज़ को कहते हैं, इसमें से एसआई यूनिट होती है एक्चुअल में केल्विन, ठीक है। केल्विन तुम्हारे टेम्परेचर की एसआई यूनिट है। ये बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ से एमसीक्यू क्रिएट हो सकता है या फिर वर्ड प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है, क्योंकि हम में से ज़्यादा लोगों को ऐसा लगता है कि क्योंकि डे टू डे लाइफ में हम लोग टेम्परेचर को बहुत ज़्यादा बार यूज़ करते हैं तो देयरफॉर उसकी एसआई यूनिट होनी चाहिए degree Celsius, but no, the SI unit is what आपका केल्विन, राइट। वो आपकी कौन होती है, केल्विन। केल्विन के लिए हम लोग के वर्ड यूज़ करते हैं और डिग्री सेल्सियस के लिए डिग्री का ऐसा छोटा सा साइन और ये सेल्सियस, और फ़ारेनहाइट के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, सिंबल एफ, बराबर है। तो फिर फ़ारेनहाइट कहाँ यूज़ होता है, फ़ारेनहाइट भी यूज़ करते हैं बट उतना ज़्यादा फ़ारेनहाइट हम लोग यूज़ नहीं करते हैं, ज़्यादातर डिग्री सेल्सियस और ज़्यादातर तुम्हें कौन सा स्केल मिलेगा, केल्विन स्केल मिलेगा, ठीक है। तो इतनी जानकारी नाइन्थ स्केल के हिसाब से काफ़ी है। अब इसमें और क्या-क्या जानकारी मैं तुम्हें दे सकती हूँ वो ये, जैसे कि हमें पता है कि आपके पास अगर मैं कहूँ कि तुम्हारे पास एक आइस है, ठीक है, ये एक आइस क्यूब है, इस आइस क्यूब को तुम्हें मेल्ट करना है, ठीक है। तो तुम्हें मैंने कहा कि इस आइस क्यूब को मेल्ट करो, तो एक पर्टिकुलर लड़का जाता है या लड़की जाती है, उस आइस क्यूब को मेल्ट करते हैं। जैसे ही तुम्हारी आइस क्यूब मेल्ट होना शुरू होती है, पटाख से वो लोग टेम्परेचर नोट डाउन कर लेते हैं कि किस टेम्परेचर पे इसकी मेल्टिंग एक्चुअल में शुरू हुई, ठीक है। तो वो ये देखते हैं कि उनका जो थर्मामीटर था वो सेल्सियस में था। अब क्योंकि उनका थर्मामीटर सेल्सियस में था तो उन लोगों के पास आंसर आता है ज़ीरो डिग्री सेल्सियस। वो अपने टीचर को रिपोर्ट करते हैं करके कि देखिए हमारा टेम्परेचर जो है वो मेल्टिंग पॉइंट ऑफ आइस निकल के आया है ज़ीरो डिग्री सेल्सियस बराबर। तो टीचर बोलता है ओके, लेकिन जो एक दूसरा पर्सन है, ठीक है, वो दूसरा पर्सन जाता है और उसको कहता है करके कि नहीं मैम, मैंने तो एक्चुअल में मेरा टेम्परेचर आ रहा है 273। अब तुम देखो कि यहाँ पे 273 और डिग्री सेल्सियस में बहुत बड़ा वाला अंतर आ गया है, है ना। तो क्या ऐसा हो सकता है? तो उसकी टीचर एक्सप्लेन करती है कि जो तुमने थर्मामीटर यूज़ किया वो कौन सी स्केल में था, कैल्विन स्केल का था। जैसे अगर मैं कहूँगी कि ये रॉड एक मीटर लंबी है और तुम्हारा दोस्त कहेगा कि नहीं नहीं ये तो हंड्रेड सेंटीमीटर है, तो क्या मैं गलत हूँ? नहीं। क्या वो गलत है? ऑब्वियसली नहीं, हम दोनों सही हैं, क्योंकि वन मीटर कुछ और नहीं बल्कि क्या होता है आपका हंड्रेड सेंटीमीटर ही तो होता है, चाहे तुम वन मीटर बोल लो या चाहे तुम हंड्रेड सेंटीमीटर कह लो। तो वैसे ही एक आइस का melting point zero degree Celsius है, राइट, ये सेल्सियस स्केल में। लेकिन जो एक दूसरा लड़का है उसके अकॉर्डिंग आइस का मेल्टिंग पॉइंट कैल्विन स्केल में अगर नापने जाऊँ तो कितना है, 273 कैल्विन है। तो यहाँ से उनकी टीचर ने उनको ये समझाया कि बेसिकली देखो, अगर आप ये वाली चीज़ ले लेते हो, ठीक है, अगर आपने ये कहा कि दोनों का जो टेम्परेचर है करके कि वो अलग-अलग नहीं है, दोनों का टेम्परेचर सेम है, ठीक है, दोनों अलग कैसे हो सकते हैं, तो इससे ये बात समझ में आती है कि zero degree Celsius is equal to आपका 273 कैल्विन, क्योंकि देखो आइस का मेल्टिंग पॉइंट तो अलग हो नहीं सकता, तो इससे ये हमारे पास कंक्लूजन निकला कि ज़ीरो डिग्री सेल्सियस यानी कि कौन, 273 कैल्विन। क्या ये बात दिमाग में गई कि ज़ीरो डिग्री सेल्सियस मतलब क्या होता है, it is equal to 273 kelvin. तो अभी तक एक बार रिकॉल कर लेते हैं हमने क्या-क्या चीज़ें सीखी। पहला, टेम्परेचर एक फिजिकल क्वांटिटी है। पॉइंट नंबर टू, टेम्परेचर क्या करता है, किसी भी सिस्टम या किसी भी बॉडी की हॉटनेस या फिर कोल्डनेस को मेजर करता है। अभी तुम्हारे नाइन्थ लेवल तक मैं ऐसे ही बता सकती हूँ, ठीक है, हायर लेवल में तुम हीट टेम्परेचर की और परफेक्ट डेफिनेशन सीखोगे। तीसरा, टेम्परेचर को मेजर करने की यूनिट्स कितनी है। चौथा, उन सभी के सिंबल्स कैसे दिखते हैं। पांचवा, कि उसमें से आप ऐसा ही यूनिट किसको कहोगे, बराबर है। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। फिर यहाँ पर हम लोग अभी जो तुम्हारे पास ये प्रोसेस है, इस प्रोसेस में हमने ये देखा कि एक स्टूडेंट कहता है कि मेरे पास मेल्टिंग पॉइंट जो है वो इतना है, ज़ीरो डिग्री सेल्सियस और आइस का, और एक दूसरा स्टूडेंट कहता है कि मैंने कैल्विन स्केल में मेजर किया है तो मेरे लिए तो इतना है टू सेवेंटी थ्री कैल्विन, तो क्या हम दोनों गलत हैं? तो टीचर उनको समझाता है कि नहीं, तुम दोनों में से कोई गलत नहीं हो, क्योंकि एक्चुअल में आइस का मेल्टिंग पॉइंट तो अलग हो नहीं सकता, just like one metre equal to hundred centimetre, वैसे ही ज़ीरो डिग्री सेल्सियस एक्चुअल में किसके बराबर होता है, 273 कैल्विन के बराबर होता है, ठीक है। तो अब एक खुद अपनी छोटी सी खोपड़ी चलाओ कि मान लेते हैं मैं तुमसे ये कहने लगूं कि अगर ज़ीरो डिग्री सेल्सियस 273 केल्विन के होता है तो फिर वन डिग्री सेल्सियस किसके बराबर होगा, मतलब वन डिग्री सेल्सियस को मैं तुम्हें कह रही हूँ कि मुझे कैल्विन में कन्वर्ट करके दो, तो तुमने अपना छोटा सा दिमाग लगाया कि अच्छा क्या मैं वन डिग्री सेल्सियस को ऐसा लिख सकता हूँ वन प्लस ज़ीरो? तो मैं बोलूँगी yes you can write, zero को कुछ में भी ऐड करो क्या फ़र्क पड़ता है। फिर तुम बोलोगे कि जिसमें से ज़ीरो को हम लिख सकते हैं टू सेवेंटी थ्री कैल्विन, बराबर है, ठीक है, लिख सकते हैं। तो एक्चुअल में इसने बोला कि यानी कि आपका जो टेम्परेचर है वो कितना है, वन डिग्री सेल्सियस यानी कि टू सेवेंटी फोर कैल्विन। तो यहाँ से हमें वो एक सीख सिखा कर गया कि अगर आपके पास कभी भी कोई टेम्परेचर कैल्विन स्केल में दिया है, ठीक है, और मतलब कैल्विन स्केल में तुमको चाहिए, कैल्विन में तुम कन्वर्ट करना चाहते हो, तो क्या करो, उस टेम्परेचर में जो कि डिग्री सेल्सियस का है उसमें कितना ऐड कर दो, सॉरी, ठीक है, कितना ऐड कर दो, टू सेवेंटी थ्री। तो वो वाली चीज़ तुम्हारी किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, कैल्विन में कन्वर्ट हो जाएगी, ठीक है। जैसे कि एग्जाम्पल इसका हम लोग ले लेते हैं। अगर मैं तुमसे कहूँगी कि आपके पास एक 25 डिग्री सेल्सियस है, इस 25 डिग्री सेल्सियस को कैल्विन में कन्वर्ट करो, ये पेपर में आता है वन मार्क के लिए क्वेश्चन, ठीक है। तो तुम इसे कैल्विन में कैसे कन्वर्ट करोगे, जो भी आपको डिग्री सेल्सियस में क्वांटिटी दी हुई है उसमें बस क्या कर देना, 273 ऐड कर देना। तो 273 ऐड करने के बाद देखो ये कितना आंसर आया है, 298, यानी कि 25 डिग्री सेल्सियस जो है वो कैल्विन में कितना कहलाएगा, 298 कैल्विन, ठीक है। अच्छा, अब इसमें ना मैंने एक पॉइंट देखा है, कई महान प्राणी लोग इस स्टेप में भी कैसा करते हैं, गड़बड़ियाँ कर देते हैं। देखो वो क्या है, जैसे मान लेते हैं कल को मैंने 25 डिग्री सेल्सियस के बजाय यहाँ माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस दिया होता और कहा होता कि इसको कैल्विन में कन्वर्ट करो, तो तुम्हें क्या करना है कैल्विन में कन्वर्ट करने के लिए, इसमें 273 ऐड करना है। अब इतनी अक्ल होनी चाहिए कि माइनस प्लस क्या होता है, माइनस होता है, है ना। अगर इतनी अक्ल भी नहीं लगाओगे कि माइनस का साइन ऑलरेडी क्योंकि क्वेश्चन में दिया हुआ है तो माइनस प्लस अब कितना हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। और मैंने देखा था कि कई महान लोग उसको 298 ही लिख कर आ गए थे, तो ऐसा काम तुम्हें नहीं करना है करके, ठीक है। तो बता दो ये कैलकुलेशन यहाँ से कितनी आ गई, ठीक है, ये आ गया आपके पास 248, तो यहाँ से आंसर आ गया 248 कितना कैल्विन, ठीक है, डन, ठीक है। तो अब ज़रूरी नहीं है कि हमेशा डिग्री सेल्सियस को ही तुम्हें कैल्विन में कन्वर्ट करना रहे। कल को तुम्हें दे दिया गया 300 कैल्विन और मैं कह रही हूँ उसे डिग्री सेल्सियस में कन्वर्ट करो, तो कैसे करोगे? देखो, जब आपके पास टेम्परेचर कैल्विन में निकालना होता है तो हम क्या करते हैं, जो टेम्परेचर आपको डिग्री सेल्सियस में दिया होता है उसमें 273 ऐड कर देते हैं।
अभी इस इक्वेशन के अकॉर्डिंग आपको 300 केल्विन दिया हुआ है और आपको टेम्परेचर किसमें कैलकुलेट करना है? डिग्री सेल्सियस में कैलकुलेट करना है। ठीक है तो कैसे कैलकुलेट करोगे? प्लस को वहाँ ले जाके क्या कर लोगे? माइनस। तो 300 में से अगर 273 चला गया तो यहाँ से आपके पास आ गया 27 डिग्री सेल्सियस। तो केल्विन से डिग्री सेल्सियस में जा सकते हो, डिग्री सेल्सियस से केल्विन में आ जा सकते हो, सिर्फ और सिर्फ इस टर्म को याद रखकर। ठीक है, तो ये हो गया तुम्हारा नोट्स नंबर छः। अब यहाँ से एक क्वेश्चन मैं ऐसे क्रिएट कर सकती हूँ, जैसे तुम बताओ बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर, पानी का बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है? पानी का बॉइलिंग पॉइंट जो होता है तुम लोगों का 100 डिग्री सेल्सियस। अब मैं अगर तुमसे पूछूं कि इस 100 डिग्री सेल्सियस को मुझे केल्विन में कन्वर्ट करके दो, मतलब बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर मुझे बताओ लेकिन केल्विन में बताओ, तो ऐसे में क्या करेंगे? डिग्री सेल्सियस को अगर केल्विन में कन्वर्ट करना हो तो, तो डिग्री से अगर केल्विन में जाना है तो 273 ऐड करना है। तो 100 में जब 273 ऐड करोगे तो वो कितना हो जाएगा? 373 केल्विन। ठीक है, तो ये तुम्हारा पहला पार्ट था किसके बारे में कि एक्चुअल में टेम्परेचर आपका कॉमन यूनिट और उसकी एसआई यूनिट क्या है। टेम्परेचर की कॉमन यूनिट यानी कि जो हम अपनी डे टू डे लाइफ में यूज़ करते हैं वो कौन है आपकी? डिग्री सेल्सियस। ठीक है, लेकिन जिस यूनिट को एसआई कहा गया है टेम्परेचर का वो कौन है आप लोगों का? ये फ़ारेनहाइट, सॉरी केल्विन। अभी इसमें तुम्हारे सिलेबस में क्या है, आ, सिर्फ और सिर्फ डिग्री सेल्सियस से केल्विन में ही कन्वर्ट करना है। बट मैं तुम्हें एक इक्वेशन और बता देती हूँ, ये तुम्हारे काम आ सकती है करके, अभी तो नहीं आएगी बट ये तुम्हें पता होना चाहिए करके कि मान लेते हैं कि अगर आपको फ़ारेनहाइट को और डिग्री को आपस में कन्वर्ट करना है तो ये इस तरीके की इक्वेशन है, बस यहाँ पे पुट कर दो वैल्यूज़ को। अगर सेल्सियस दिया है तो यहाँ सेल्सियस डाल दो तो आंसर फ़ारेनहाइट में आ जाएगा, और अगर फ़ारेनहाइट दिया है तो फिर सेल्सियस निकल कर आ जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से हम लोग फ़ारेनहाइट से किस में जा सकते हैं, सेल्सियस में जा सकते हैं। ठीक है, कर लोगे वाला काम बराबर। ठीक है, और सेल्सियस और फ़ारेनहाइट के बीच का तो रिलेशनशिप, केल्विन के बीच का तो पता ही है, kelvin equal to Celsius plus कितना, 273। ठीक है, इस तरीके से तो ये तुम लोगों का है। अब याद रखना ये जो तीनों स्केल्स हैं, इन तीनों स्केल्स के अपने अलग-अलग थर्मामीटर्स होते हैं। ठीक है, मेजरमेंट के बराबर है। वहाँ पे ऐसा नहीं होता कि एक ही थर्मामीटर से आप तीनों स्केल्स को मेजर कर रहे हो। ठीक है ना, बस ये बात का थोड़ा सा ध्यान रखना कि ये वाली चीज़ इस तरीके से रहेगी। बाकी टेम्परेचर के बारे में तुम्हारे इसमें इतना कुछ है नहीं, मतलब कि एक्स्ट्रा डिटेल में समझाऊँ मैं उसको, तो इसीलिए ये चीज़ कैसी इतनी ही रहेगी अपनी। फिर अपन नेक्स्ट पार्ट में ये सीखते हैं कि किस तरीके से आपको स्टेट ऑफ मैटर आपको चेंज करना है, मैटर की स्टेट्स को हम कैसे चेंज कर सकते हैं। ठीक है।